नमस्कार, GCT के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं MUKESH BHAKAR आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। तो लास्ट क्लास थी अपनी विद्युत क्षेत्र एवं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में, जिसमें हमने विद्युत क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का अच्छे से अध्ययन किया था और साथ ही साथ हमने उसके कुछ फॉर्मूलेज भी हमने पढ़े। तो आज की जो अपनी क्लास है वो रहेगी विद्युत क्षेत्र में किए गए कार्य पर रेखा समाकलन। रेखा समाकलन क्या होता है? रेखा समाकलन जैसे कि कोई अपने एक दो बिंदु ले लिए, जैसे कि ए और बी बिंदु ले लिए, उनमें एक कोई सदिश लिया जिसके सापेक्ष को क्षेत्रफल अल्पांश है वो हमें लेना है, उन दोनों का अदिश गुणनफल करना है, फिर उनका समाकलन करना है और उस तरह से अपने को कार्य का मान निकालना है। तो करते हैं अपने क्लास स्टार्ट। तो है स्थिर विद्युत क्षेत्र में आवेश पर किया गया कार्य का रेखा समाकलन। इसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि एक इस तरह से दो बिंदु लेते हैं, जैसे कि मैंने लिया ए, ये हो गया बी, ये आपको समझ जाना है ना भाई, बी। यहाँ पे कोई एक क्षेत्रफल अल्पांश ले लिया डीएल और ये हो गया आपके विद्युत क्षेत्र, सदिश क्षेत्र, ठीक है भाई। तो अब है इसके अकॉर्डिंग हम क्या जानते हैं कि जो अपने दो बिंदु लिए हैं ए व बी, इन दोनों बिंदुओं के मध्य जो हमने क्षेत्रफल अल्पांश लिया और जो सदिश ई है उन दोनों का गुणनफल किए गए कार्य के बराबर होता है। इन दोनों का अदिश गुणनफल किस किस का, विद्युत क्षेत्र तथा क्षेत्रफल अल्पांश। इस विद्युत क्षेत्र के सापेक्ष लिए गए क्षेत्रफल अल्पांश का अदिश गुणनफल बल के तुल्य होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो देखो अपने को मानना होगा कि हमने ये मान लिया कौन से वाला, कि सबसे पहले हम क्षेत्रफल अल्पांश लेंगे, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसको, विद्युत क्षेत्र है उसको क्या माना, और ये बिंदु हमने कौन कौन से लिए, पहले इसकी व्याख्या करनी है, उसके बाद में हमें जो किए गए कार्य है उसका मान निकालना है, ठीक है भाई। तो देखो क्या लिखेंगे कि माना, सबसे पहले तो हम मानेंगे कोई मान, तो आ, किसी विद्युत क्षेत्र में आवेश पर किए गए कार्य का पहले तो हमें रेखा समाकलन बताना है कि रेखा समाकलन क्या होता है। तो रेखा समाकलन की यदि हम कल्पना करें तो रेखा समाकलन क्या होता है कि किसी माना किसी विद्युत क्षेत्र में, अरे वी का मतलब तो जानते हो ना, विद्युत रेखा समाकलन के लिए सदिश क्षेत्र में दो बिंदु ए व बी लेते हैं। बस जो चित्र बनाया है उसके अकॉर्डिंग उसकी थ्योरी लिखनी है। ए व बी ले लिया तथा इन बिंदुओं के मध्य किन्हीं स्थान पर एक क्षेत्रफल अल्पांश अल्पांश डीएल जिसके सापेक्ष विद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा, ई वेक्टर है, तो विस्थापन अल्पांश, ये विस्थापन अल्पांश है ना, इसको विस्थापन अल्पांश मानना है ना। अल्पांश, विस्थापन अल्पांश क्या होता है भाई? एक विस्थापन अल्पांश क्या है कि यहां से ये यहां तक विस्थापित हुआ, विस्थापन ये क्या है, सदिश राशि है, और ये क्या है, विस्थापन अल्पांश डी एल। यहाँ पे ध्यान रखना, या फिर इसको आप ऐसा करो अल्पांश नाम दे दो, क्षेत्रफल अल्पांश भी यहाँ पे हम ले सकते हैं, अल्पांश नाम दे दो आप, ऐसा करो, ठीक है। तो विद्युत क्षेत्र ई है तथा अब क्या है, अल्पांश की स्थिति, ये हो गया विद्युत क्षेत्र ई, तो अल्पांश डीएल वेक्टर तथा इसकी स्थिति में विद्युत क्षेत्र का अदिश गुणनफल रेखा समाकलन कहलाता है।
रेखा समाकल कहलाता है कि जिसके सब है तो अल्पांश डीएल तथा इसकी स्थिति में विद्युत क्षेत्र ई वेक्टर का अदिश गुणनफल रेखा समाकल कहलाता है। ये तो हो गई हमारे बात इस रेखा समाकल की। तो भाई यदि हमें इस रेखा समाकल की परिभाषा जब पता है तो क्या हम इसको एक किसी व्यंजक के रूप में या गणितीय मान के रूप में, या फिर हम कह सकते हैं जैसे कि हम लिखते हैं A dot E dot D L, तो इसको किस रूप में लिखेंगे, मुझे बस ये बताओ किस रूप में लिखेंगे इसको। अब जब आपको यहाँ पे ये मैंने थ्योरी लिखा दी है तो डायरेक्टली यही होगा, ए से बी यही लिया था हमने, एस से बी दो बिंदु लिए थे, तो एस से बी तक आपको क्या करना है, समाकलन करना है, और क्या हो जाएगा E dot D L vector. यही तो है रेखा समाकलन। रेखा समाकलन के बारे में अभी मैंने यही बताया, देखो यहाँ पे पूरी जो थ्योरी है बस ये इसी पे, और मैंने कुछ भी नहीं लिखा कि दो बिंदु ले लिए, इनके मध्य वो क्षेत्रफल पास ले लिया, उसकी स्थिति में ये एक वो वेक्टर ले लिया सदिश, और फिर यहाँ पे इन दोनों का अदिश गुणनफल डॉट प्रोडक्ट है, तो क्या हो जाएगा ये अदिश गुणनफल। तो अब क्या होगा भाई, किसी जैसे कि विद्युत क्षेत्र है, विद्युत क्षेत्र है उसमें जो अपने स्थित आवेश है क्यू, उस पर जैसे कि बल की बात करें हम, तो बल बराबर क्या हो जाएगा, एफ बराबर क्यू ई होगा, यही होगा। विद्युत क्षेत्र में क्यू पर बल। अब है ये एक चीज यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना कि जो यहाँ पे ये बल हम मान निकाल रहे हैं, ये कार्य करने वाला बल है एफ, एफ ये हम निकाल रहे हैं विद्युत क्षेत्र के अकॉर्डिंग, और यहाँ पे जैसा कि हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के बारे में पढ़ा था कि यदि बल की दिशा विपरीत है तो वहां पे जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो किस में ली जाती है, माइनस में ली जाती है, ठीक है। तो ठीक इसमें भी यहाँ पे जो है बल विपरीत दिशा में लग रहा है, जस्ट इसके अपोजिट लग रहा है, अपोजिट लगेगा तो जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, तीव्रता पर जो बल है उसका मान क्या हो जाएगा, माइनस का क्यू ई। ये जो मान है मैंने कहां से निकाला है पता है आपको, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता से। और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या पढ़ा था हमने, ये पढ़ा था ना E vector equal to F upon Q, यही पढ़ा था। तो अब इसके अकॉर्डिंग ये हो जाएगा, इसको आप नाम देना चाहते हो तो समीकरण नंबर एक दे दो, इसको नंबर एक दे दो, इसको दो दे दो। यहाँ पे ये हो जाएगा एफ इक्वल टू माइनस का क्यू ई।
अब हमें क्या करना है कि इस आवेश को डीएल से विस्थापित करने में किया गया कार्य, है ना। कार्य की बात करें तो ये क्या हो जाएगा आपकी डीडब्ल्यू। अब विस्थापित किया है तो क्षेत्रफल पांच ले रहे हैं तो कार्य भी यही होगा, डीडब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, F dot, F dot, F dot क्या होगा, डीएल, यही तो होगा विस्थापन, एफ डॉट डीएल। यहां से अब इसको नाम दे दो आप समीकरण नंबर तीन। अब ये क्वेश्चन लगभग अपने कंप्लीट होने को ये बस इसमें दो तीन स्टेप में कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे ये जो मान है कार्य का एक अल्पांश मिल गया, बल एफ वेक्टर है, डॉट ये हो जाएगा क्षेत्रफल पांच डीएल। ठीक है भाई, तो अब आगे देखना आप, बिंदु कहां से ले जा रहे हैं, बिंदु को एस से बी तक ले जाने में किया गया कार्य बराबर क्या है, कार्य की बात करें तो W बराबर क्या हो जाएगा ये एस से B F dot D L. अब है यहां से हम F का मान निकालेंगे, तो F का मान क्या है वो रहा F बराबर क्या माइनस का क्यू ई, वही है, अरे यही मान है, तो बस यही तो मान यहाँ पे रखना है, इस F की जगह रख सकते हैं। तो जब F की जगह यहाँ पे मान रखेंगे हम तो ये क्या हो जाएगा S से B और जो F है उसकी जगह क्या आ जाएगा क्यू ई। आप इसको नंबर देना चाहते हो तो समीकरण नंबर चार नंबर दे दो कि समीकरण चार में समीकरण दो से एफ वेक्टर का मान रखने पर, एफ वेक्टर का मान रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा एस से बी माइनस का Q E vector D L vector. यहाँ पे जो माइनस है उसको बाहर ले लेता हूँ, तो माइनस को बाहर ले लिया तो ये हो जाएगा एस से B Q E vector dot D L vector. ठीक है भाई, इतना यहां तक ये जो क्यू है इसकी बात करूं मैं तो ये भी तो एक आवेश है, कांस्टेंट मान है, इसको बाहर ले लूं, ओनली इस इसको अंदर रख दूं तो यहां से ये क्या हो जाएगा माइनस का Q whole of integration A to B E dot D L vector.
बस ये जो किया गया कार्य का मान था ना, जो हमें उपरोक्त क्वेश्चन में जो डेरिवेशन था उसमें हमें पूछा गया था, बस वो यहीं तक मान है। अब क्या करना है, अब हमें इसकी थ्योरी लिखनी है। ये जो व्यंजक मान जो प्राप्त हुआ है उसकी थ्योरी लिखनी है। उसकी थ्योरी हम क्या लिखेंगे कि किसी बिंदु, किसी बिंदु को ए, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य उस बिंदु के विद्युत क्षेत्र तथा उस विद्युत क्षेत्र में स्थित आवेश के विद्युत क्षेत्र तथा क्षेत्र अल्पांश के रेखा समाकलन के तथा आवेश के गुणनफल के तुल्य होता है। समझे कुछ? नहीं समझे? अरे नहीं समझे तो आप इसकी लैंग्वेज नहीं लिख सकते क्या? ई डॉट डी एल यानी कि विद्युत क्षेत्र, एक मिनट रुको, कि किसी आवेश क्यू को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक, ये लिख दो आप, एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य क्या होगा भाई? किया गया क्यू को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले गए तो ले जाने में किया गया कार्य क्या होगा? कार्य ये वहां पे क्या है, E vector dot DL vector, तो उसको मैं क्या लिखूंगा कि विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र के रेखा समाकलन के क्यू गुणा के बराबर होता है। क्या कार्य विद्युत क्षेत्र के रेखा समाकल के क्यू गुणा के बराबर होता है। अभी तक जो मैंने लिखा है वो केवल इसी के अकॉर्डिंग लिखा है भाई। दूसरे शब्दों में हम क्या कह सकते हैं कि विद्युत क्षेत्र में कोई है विद्युत क्षेत्र, उसमें एकांक आवेश को विस्थापित करने में किया गया कार्य किसके तुल्य है भाई? विद्युत क्षेत्र के रेखा समाकलन के तुल्य है। बस ये भी आप लिख सकते हो, दोनों में से कोई सी भी लैंग्वेज जो आप, अब ये जरूरी नहीं है कि भाई जो मैंने लिखा है बस आप उसको रट के ऐसे है जैसे के जैसे लिख दो कि भाई सर ने जो बोला है बस हमें वही लिखना है। आप अपने मन से कुछ भी बनाओ, गलत नहीं माना जाता है। ये हो गया विद्युत क्षेत्र, ये हो गया क्षेत्रफल पांच, ये किया गया कार्य, ये हो गया आवेश। बस इसके अकॉर्डिंग आपको इसकी लैंग्वेज बनानी है और थ्योरी लिखनी है, ठीक है। अब यदि हम ये कहें कि किसी बिंदु, जैसे कोई विद्युत क्षेत्र ई है और बंद पृष्ठ है, उसको एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किए गए कार्य को किस तरह से निरूपित करेंगे। निरूपित करने के लिए मैंने आपको वैसे तो बता दिया है कि किस तरह से आपको निरूपित करना है, लेकिन फिर भी यदि जैसे कि आपकी बुक है उसमें इस तरह से दिया गया है कि जैसे कोई बिंदु है, आवेश है, उसको एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले गए, तो एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में उसका रेखा समाकलन को किस तरह से निरूपित करेंगे, तो वो भी आप लिख लो, इनके पॉइंट्स बना के लिख लो या फिर कैसे भी लिख लो कि यदि वक्र ए बी एक बंद वक्र हो तो इसका रेखा समाकलन, रेखा समाकलन क्या होगा भाई, वही whole of integration E dot DL vector, बस इसी से इसको निरूपित करते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ जैसे कि इसमें आपको कार्य का मान पूछ ले कि कोई बंद वक्र है जिसको एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में बंद वक्र, आप लोग मेरे जो थ्योरी है उस पर ध्यान देना, मैं यहाँ पे डायरेक्टली लिख रहा हूँ, फालतू की थ्योरी लिखने में कोई मतलब नहीं है। इसलिए कोई बंद वक्र है उसमें एक बिंदु, किसी आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले गए तो ले जाने में जो हमें कार्य करना पड़ता है वो क्या होता है, whole of integration E dot DL vector equal to zero होता है, यानी कार्य है वो कितना प्राप्त होता है, शून्य प्राप्त होता है, जीरो प्राप्त होता है, ठीक है। उसके बाद में एक आपके ग्रेडियंट वाला भी है जिसमें ये पूछा गया है कि जो मान ई वेक्टर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो इस ग्रेडियंट फाई के बराबर, इसका मान भी ये होता है, ठीक है। अब बस और इसमें और कुछ भी नहीं है, बाकी की जो थ्योरी है वो आप लोग पढ़ो तो पढ़ लेना, लेकिन जो मेन अपना जो टॉपिक था वो वहीं तक कार्य तक ही था। कार्य का जो भी मान प्राप्त करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया है, बाकी जो पिछली क्लास हैं उनमें भी मैंने आपको बताया है कि लास्ट जो व्यंजक प्राप्त करते हैं, लास्ट अंतिम जो समीकरण प्राप्त करते हैं, उसमें हमेशा ध्यान रखना है आपको कि उसकी थ्योरी लिखनी है कि ये जो अंतिम व्यंजक है वो किसको निरूपित कर रहा है, हमने जो मान निकाला है वो किसको निरूपित कर रहा है। यहाँ पे जैसे कि जो हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता तथा अल्पांश से उसका गुणनफल है कार्य के तुल्य किया था, तो अब जो और इसमें आवेश भी था, साथ में गुणा था आवेश है ना। तो ये आप अपनी लैंग्वेज में कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कंपलसरी नहीं है कि जो मैं बताऊं या फिर जो बुक में दिया हुआ है वही आप लिखो, लेकिन जो व्यंजक है वो आपको सही ढंग से और जो सही टर्म्स एंड कंडीशन है उनको लागू करके ही मान निकालना है। ऐसा नहीं कि भाई आप मन में जो आया बस हमें तो कार्य का मान निकालना है, चलो कर देते हैं शुरू, और कार्य पता ही नहीं कहाँ से कहाँ जा रहे हो, है ना। तो भाई ध्यान रखना, यह आपके बुक का टॉपिक है वैसे, लेकिन बिल्कुल इजी था, दो तीन स्टेप में कंप्लीट होने वाला है। वैसे इसमें ज़्यादा समझाने वाली बात नहीं है, मैंने तो बस ऐसे आपको एक एक स्टेप समझाया, समझाने में और एक आपको हल करने में टाइमिंग आपको पता है कम लगता है, इसलिए यदि आप में समझ में आ गया ना तो आप, मुझे लगता है कि लास्ट दस दस मिनट क्या यार, दो मिनट में सॉल्व होने वाला क्वेश्चन है ये, डेरिवेशन है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।